हेलो गाइस, मैं ठीके सिना, आज नंबर सिस्टम के आगे के कुश्चन्स को लेकर आया हूँ, जिससे कि आपका NTPC, ZD और MTS का एक्जाम क्लियर हो सके, ठीक है, मैट्स वो सब्जिक्ट है, जिसमें गारंटी दी जा सकती है कि इतना पढ़ लोगे तो तुम्हारा एक्जाम क कुश्चन पकर में आ जाएगा, इसलिए अच्छे से पढ़ेंगे, जीरो लेवल से पढ़ेंगे और जिनका वीक है, वो दो बार तीन बार इसको देखकर बनाने की कोशिस करेंगे, ठीक है, तो आज है डे थ्री और हम लोग आज सबसे पहले, ये कुश्चन है, एक संख्य को जब क्रमिक रूप से चार और पांच से विभाजित किया जाता है, तो क्रमसा सेस एक और चार बचता है, जब इसे क्रमिक रूप से पांच और चार से भाग दें, तो संख्या क्या होगी? मतलब चार और संख्या नहीं मालूम, भागफल नहीं मालूम, कहरा चार और पां पाच और चार से भाग दे, तो सेस्फल क्या आएगा, तो कुछ लोग कहते हैं, जब उल्टा हो गया, तो चार और एक इसमें टिक लगा देते हैं, तो हो गया गलत, ये काम नहीं करना है, हमको सबसे पहले संख्या निकालना होगा, और फिर संख्या को भाग देना होगा, देखें, ऐसे केस में संख्या कैसे निकाले, तो इस भाग को कहते हैं, सक्सेसिव डिविजन, सक्सेसिव डिविजन मतलब होता है, उत्रोतर भाग या करमिक भाग, अब देखें, ये भाग कैसे देते हैं, ठीक है, अगर किसी संख्या को, मानलो यहां इस कोश्यन में क्या कर रहा है, तो चार और पांच से भाग देते हैं, तो रिमेंडर कितना रहा है, एक और चार आता है, किसे किसे भाग दे रहा है, चार और पांच से, और रिमेंडर क् देखें ऐसे चार और यहां पांच इससे भाग देंगे तो रिमेंडर एक और चार ऐसे करके एरेंज करते हैं यहां कुछ नहीं रहता है ठीक है एक चीज़ा और हम लोग क्या जानते हैं कि भाज बराबर भाजक गुना भागफल प्लस शेस फल अब देखेंगे यहां पे यह भाजक है यह कौन है भाजक और यहां से नीचे क्या है स्टेस फल यह संक्या है भाज क्या और यहां से स्टार्ट होगा भागफल हम लोग कुछ नहीं ऐसे लिख लें चार और पांच से भाग दे रहें तो सेस फल कितना रहा है एक और चार आ रहा है यह अगर कुछ नहीं है तो वन ले लेंगे क्या ले लेंगे 1 ले लेंगे अब पहले ये निकालो ये संक्या तो 5 एकाई 5 में 4 जोरेंगे दखो भाजक गुना भागफल प्लस सेसपल है ना भाजक गुना भागफल प्लस सेसपल तो भाजक क्या है 5 5 एकाई 5 जोर 4 ये होगा कितना 9 फिर भाजक गुना भागफल प्लस से और एक 37, तो यह आपका नंबर मिल गया, और question क्या कह रहा है, इसी नंबर को, यानि इसी 37 को किस से भाग देना है, तो 5 और 4 से, पहले 5 से और बाद में 4 से, तो जैसे कह रहा है, आप वो ऐसे लिखेंगे, पहला काम संख्या निकाल लो, कैसे निकला, फिर देख लो, 4-5 से भ लिखना, इस जगह पे, कुछ नहीं, अब 5 एक आई, पांच चार नौ, अचार नमा 36 और एक 37, जैको 5 से भाग देंगे 37 में, 5 सत्य 35, से स्पल 2, 4 से फिर भाग लगे, चार एक एंचार, से स्पल 3, यानि 2 और 3 आएगा, इन लोग को दिक्कत हो, सक्सेसिव डिविजन का वीडियो, मैंने दे रखा है, आप उसको निकाल करके, देख सकते हो, नमबर सिस्टम वाले, सेक्शन में जा करके, सक्सेसिव डिविजन के वीडियो को, क्योंकि यहाँ पर हम लोग को और भी कुश्चन करना होता है, तो इ भाग दिया जाता है, तो हम लोग कैसे लिखेंगे, कि संख्या पहले निकालेंगे, चार से और पांच से भाग देते हैं, तो सेस्फल एक और चार आता है, इस जगा कुछ नहीं है, क्या मान लेंगे, एक मान लेंगे, गुना कीजिए, पांच यह कहीं, पांच और चार, न और इसको किसे किसे भाग देना है, पहले पांच से और फिर चार से, पांच से थे 35, सेस्फल दो, चार एक हैं चार, सेस्फल तीन, यानि क्रम सा सेस्फल दो और तीन आता है, तो आप्शन सी, तो ये सक्सेसिव डिविजन नया था, जिसको आपको आप लो पढ़ाई तेन तक में नहीं किये होंगे, ये टॉपिक नहीं मिला होगा, इसलिए थोरा सा प्रॉब्लम हो रहा होगा, लेकिन ये आप देख लेंगे, और इस पर जो नंबर सिस्टम का वीडियो मैंने दे रखा है, वो भी निकाल करके एक बार अच्छे से देखेंगे, ठीक है, अगले कोशन क्यों बढ़ते हैं, अगला कुशन है ये, ये भी उसी का कुशन है, सक्सेसिव डिवीजन कहीं है, तो ध्यान से देखें, क्या का रहा है, ये संक्या को बारा और पंदरा से भाग दे रहा है, तो सेस्फल चार तथा छे आता है, तो ऐसे ही लिख लो, किस से किस से भाग दे है, बारा से और पंदरा से, यहां बारा और यहां पंदरा, सेस्फल कितना, कितना सेस्फल हम लोग कहां से लिखेंगे, सेस्फल चार और छे आता है, ये चार और ये छे, मैंने क्या बताया, पारला काम संख्या निकालो, और संख्या कैसे निकलेगा, तो लास्ट को अंतिम भागफल को एक ले लेंगे 15 एकाई 15 और छे 21 यह आया 21 तो ना 15 एकाई 15 और इसको क्या करते हैं जोड़ देते हैं फिर 12 से 21 को गुना करो 12 एकाई 12 और चार जोड़ दो बारह काई 12 और चार सुल अब बारह दूना 24 एक पचेस यानि संख्या आया आपका 256 तो यहां तक तो कोई प्रॉब्लेम नहीं है संख्या निकाल लिए अब क्या करा उसी संख्या को 180 से भाग देना है किससे भाग देना है 180 तो संख्या 256 लिख लिजिए यह 256 और इसको 180 से भाग दे दो एक बार में 180 यह आया 6 यह आया 7 यानि 266 यानि option भी परले संख्या निकाल लिया और 180 से भाग देना हो या किसी भी चीज से भाग देना हो तो हम लोग answer निकाल सकते है तो यह successive division का question है जो बहुत important है SC के लिए भी और NTPC के लिए भी ठीक है अगला question हम लोग देखें दो अलग-अलग संख्याओं को दो संख्या अलग-अलग है एक ही भाजक से भाग देने पर सेस्पल 13 और 23 आता है दो अलग-अलग संख्या है और भाग दे रनिश्यत भाजक से यानि एक भाजक है अगर हम हम लोग ऐसे लिखें कि डिवाइजर से पहले संख्या को भाग दिया और उसी डिवाइजर से दूसरी संख्या को भाग दिया N1 और N2 तो पहला सेस्पल कितना आया? 13 और दूसरा सेस्पल आया कितना? 23 फिर क्या करा और जब उनके योग को यानि N1 प्लस N2 इसको अगर हम इसी संक्या भाजक से भाग दे, D से, तो सेस्फल कितना आ गया, पाँच, तो नीचे लिखेंगे पाँच, अब ध्यान क्या देते हैं, कि इस questions में, एको, ये नहीं मालूम, ये, क्यू नहीं मालूम, यहां भी क्यू नहीं मालूम, यहां भी क्यू नहीं मालूम, यहां भी क्य और अगर हम निकालने लगेंगे ना तो ज्याधा time लगेगा तो हम लोग इसके लिए एक trick से काम करेंगे कि जब भी ऐसा question होगा पहले को भाग दे रहें remainder R1 दूसरे को भाग दे रहें remainder R2 और दोनों के योग को भाग दे रहें remainder R3 तो R1 प्लस R2 माइनस R3 यहीं होगा आपका diviser ये क्या हो जाएगा आपका diviser तो diviser बराबर R1 plus R2 minus R3 जब भी भाजक निकालना होगा ते दम देखने के साथ हम लोग solve कर सकते हैं कि R1 plus R2 minus R3 अब बता यहां R1 कितना है 13, R2 कितना है 23 और R3 कितना है 5 तो 13, R3, 36 में से 5 घटा देंगे कितना आएगा 31 यानि Option D 31 clear है समझने की कोशिस करेंगे ठीक है आगे हम लोग देखते हैं अगला कोशन जो शायद ऐसे ही है अच्छे से देख लें पहले कोशन को यहां भाजक दे दिया है 33 से भाग दे रहा है यहां भाजक नहीं पूछ रहा है यहां भाजक दे दिया है 33 से भाग दे रहा है तो सेस्फल 21 और 28 आता है 33 से भाग दे रहे तो सेसफल 21 और 28 आता है और उनके योग को 33 से भाग देते हैं तो सेसफल क्या होगा हम लोग क्या जानते हैं कि divisor बराबर r1 प्लस r2 माइनस r3 और यहाँ पर यह दिया हुआ है कितना 33 r1 कितना है 21 r2 कितना है 28 और r3 कितना है r3 नहीं मालूम तो r3 पूछ र तो 20, 20, 49, 49, 37 बराबर 37 बराबर 49 माइनस r3 अब बता r3 इधर जाएगा तो r3 बराबर 49 में से 37 घटा देंगे answer आगया 16 यानि option d तो उसको अच्छे से देखें अगला question देखें हम लोग 31 दो अलग-अलग संख्याओं को एक ही भाजक से भाजित करने पर क्रम से 12 और 21 आता है और उनके योग को एक ही भाजक से भाग देने पर सेस्फल 4 प्राप्त होता है ये भी same question है तो पहला सेस्फल 12 दूसरा 21 माइनस 4 यानि 33 माइनस 4 यानि क्या होगा 29 सेम question है इसलिए ध्यान दे कि question जब सेम है तो कैसे solve होगा अगला question देखें दो संख्याओं का योग 160 है उनका अंतर 49 है योग कितना है 160 अंतर कितना 49 वर्गों का अंतर पूछ रहा है तो वर्गों का अंतर यानि x square minus y square यह क्या होगा तो x plus y into x minus y यही होता है अब बताओ यह मालूम है एक सो साथ और यह मालूम है 49 तो गुना कर लेंगे जीरो 169 एक सो चवालिस सोलत यह आरतालिस दस अंठावन और एक उनसर्ट 5940 फिर से चेक कर लो 169 एक सो चवालिस तोलत यह आरतालिस बासट हो जागा 6240 यानि एंसर डी एंसर क्या होगा डी जब भी दो संख्याओं के वर्गों का अंतर रहे तो संख्याओं का यूग गुना संख्याओं का अंतर और इसको क्या बोलेंगे वर्गों का अंतर संख्याओं का यूग X प्लस Y अंतर X माइनस Y दोनों मान दिया हुआ है वैलू रख दो अच्छे से देखे अगला कोश्यन देखें एक परिच्छा में एक छात्र को परतेक सही उत्तर के लिए चार रंक मिलता है कोई भी एक्जाम आप देते हैं तो वा निगेटिव मार्किंग भी होता है तो सही के लिए अलग नंबर मिलता है गलत के लिए नंबर कटता है तो परतेक सही के लिए चार रंक और परतेक गलत के लिए एक अंक की हानी होती है मतलब सही है तो चार अंक मिलेगा गलत है तो एक अंक कटेगा लेकिन वो चार अंक भी कटा फीक से सोचो सही हुआ तो चार अंक मिला आगर गलत हो गया तो चार अंक नहीं मिला अपलस एक अंक यानि पाच अंक न कटेगा तो अब देखें एक छात ने सभी 200 परश्णों का प अब बताओ अगर सभी सही होता यह दे सभी होता सब करेक्ट होता तो क्या मिलता चार नमबर का है तो 200 गुणा चार, 800 नंबर मिल जाता, अगर सब सही होता तो उसको 800 नंबर मिलता, लेकिन मिल कितना रहा है, मिलता है कितना, मिला कितना, तो 200, ज्यान से देखो, एक छात्र ने सभी 200 प्रश्न का प्रयास किया, तो मिलना, अगर सब सही हो जाता तो 800 मिलता, लेकिन मिला कितना, 200, मतलब नह मिला कितना तो यह लिख लएं नहीं मिला हलांकि इसको लिखने क्या वो सकता नहीं है आप लोग पढ़ने के साथ निकाल सकतेमें कि नहीं मिला कितना छहषậnव और एक गलत पर कितना marks कट रहा है? चार वो और एक और यानि एक गलत पर पांच marks का लॉस है तो छे सो मार्क्स का लॉस तो गलत की संख्या, गलत की संख्या कितने question गलत होंगे? तो 600 को, चार जोर एक, ये चार जोर एक कहां साया? कि चार नहीं मिला, आपला से एक negative, यानि 120 question आपका गलत है जब पढ़ने के साथ फिर से देखो, सब सही होता तो 800 मिलता मिला कितना? 200, 600 नहीं मिला, 600 को पांच से भाग दे दो 120 गलत है, यहां तक तो पढ़ने के साथ बन जाएगा तो सही कितना? तो टोटल 200 है, 200 में अगर 120 गलत है, तो सही कितना? 80 है न बहुत आसान? question देखकर, खवराट लग रही थी लेकिन उतना ही आसान कि यहां तो think without ink, think without ink, सोचो बिना पेन का और एंसर दे दो, तो अगर मिलता 800 तो मिला कितना? 200, हटा दो, नहीं मिला कितना? 600, एक गलत पर, देखको, यही नहीं सोच पाते है, अगर सही होता तो चार मिलता, यह चार और एक निगेटिव हो गया, पांच, तो टोटल एक question गलत पर, पां यानि 120, सारी, 600 बटा पांच, यानि 120, तो गलत हो गया 120, सही हो गया 80, ऐसा है एक question और मैंने आपके लिए दिया, जल्दी से आप लोग बनाईए, जल्दी बनाईए अपने-पने copy पे, और comments box पे जल्दी से comment भी किजिए, मैं आपका comment देखता हूं, अब यहां क्या करा है, चार अंक मिलता है और निगेटिव एक अंक है, यदि वह सभी 75 प्रश्न का प्रयास करता है, बताओ, 75 में 75 सही होता, तो मिलता कितना, 300, अम मिला कितना, मिला कितना, मिला, कितना मिला, 125, घटा दो, नहीं मिला, कितना नहीं मिला, तो इससे यह घटा देंगे, 175, 175 क्यों नहीं मिला, गलत हो गया, एक गलत पर कितना कट रहा है, तो चार यह और एक वो, तो गलत की संख्या, कितनी, तो 175 बटा, 4 और एक, 5, 5 सिया 15, 5 बचे 25, कोश्चन करा, सही उत्तर की संख्या बताओ, तो टोटल तो 75 था, आप 35 अगर गलत है, तो सही कितना, 40, यह हो गया आपका सही, बहुत इजी है, थोड़ा सा एक, दो बार प्रैक्टिस करेंगे, तो आसानी से स्टॉल्व कर पाएंगे, ठीक है, आगला कोश्चन हम लोग देखते हैं, यह, तीन क्रमागत विश्वम संख्याओं का योग, 65 के 2 वर्टा 5 से 25 अधिक है, 65 का 2 वर्टा 5, अब बताओ, तीन क्रमागत संख्याओं, हम लोग कुछ नहीं, 65 का 2 वर्टा 5 निकाल लेते हैं, 80 से 25 अधिक है, प्लस 25 कर दो, यह लाइन, 65 के 2 वर्टा 5 से 25 अधिक, का मतलब गुना, 5 से 1 अधिक, 13 दुना 26 और 25 एकाबर, यह क्या है, तो तीन क्रमागत विश्वम संख्याओं का योग है, मैंने पिछले क्लास में बताया था, जब भी योग रहेगा और संख्या रहेगी, तो हम लोग मिडिल टर्म निकाल सकते हैं, मिडिल टर्म, एम्टी मतलब मिडिल टर्म, तो एकावन बट्टा, तीन संख्याओं, तीन से भाग दे दो, 17 और तीन क्रमागत विश्म संख् ले कौन होगा, 15, 17 के बाद कौन होगा, 19, क्वेशन क्या पूछ रहा है, मद्य संख्या क्या है, एंसर 17, पढ़ने के साथ, निकल सकता है, अगला देखें, दो संख्याओं का गुरन फल, ऐसा कोश्चन भी, हम लोग पिछले क्लास में पढ़े थे, क्या है, एकस इंटू वाई, 180 है, और उनके वर्गों का यूग, मतलब, एकस स्क्वाईर, प्लस वाई स्क्वाईर, 379 है, अच्छे से देखेंगे, तो मैंने क्या बताया, ता जब भी गुरन फल हो, आप क्या करोगे, इसका लगभग स्क्वाईर रूट निकालोगे, खल के वीडियो में भी देखना, तो ये लगभग स्क्वाईर रूट, 14 का स्क्वाईर, 194 नहीं होगा, 13 होगा, लगभग, 13 से छोटा, किस से 180 कटेगा, वो चेक करना है, तो 12 से भाग देखें, देखो, 12 ही कहीं 12, अच्छाव परजीरो, 12 पचे साथ, तो 12 गुना 15, बराबर आता है 180, तुरत आपको क्या चेक करना है, क्या इनके वर्गों का योग 379 आ रहा है, तो 12 का स्क्वाईर, जोर 15 का स्क्वाईर, यानि 144 जोर 220, ये आ 379, अब इस पर क्या पूछ सकता है, कहेगा दोनों का आंतर बताओ, घटा दो, कहेगा दोनों का योग बताओ, जोर दो, चोटी संख्या का स्क्वाईर, बरी संख्या का स्क्वाईर, दोनों के स्क्वाईर का योग, दोनों के स्क्वाईर क्यूब का योग, कुछ भी, तीन लगातार प्राकिर्ट संक्या के वर्गों का योग, ध्यान देना, तीन लगातार प्राकिर्ट संक्या के वर्गों का योग, अगर हम लिखते, तो लगातार संक्या, एक्स स्क्वाइर, प्लस एक्स प्लस वन का स्क्वाइर, प्लस एक्स प्लस टू का स्क्वाइर, क्यों तो मद्य संख्या क्या है अब इतना तोरते हैं तो बहुत टाइम लगता हम फिर मिडिल टर्म का सहारा लेते हैं क्या कि टू जीरो थ्री जीरो को तीन से भाग दे देते हैं तो तीन चक 18 दो पर तीन सते 21 दो पर जीरो तीन चक 18 पॉइंट कुछ होगा लगभग 676 का यह वर्ग था यह वर्ग था तो इधर स्कॉयर रूट यानि एंसर बीच वाला टर्म क्या होगा 26 26 में टिक लगा दो क्यों लेंदी रासा चुनना लगभग से चलो ना लगभग से चलेंगे तो कोशन बन जाएगा अब ध्यान दे हैं हाउ मेनी डिजिट्स इन ओल आर रेक्वार्ट तो राइट नंबर्स प्रॉम वन से फिप्टी एक से पचास तक की संख्या को लिखने में कुल कितने अंकों की आवस्यक्ता होगी एक से पचास तक लिखना है एक से नौ वाली संख्या है तो नौ गुणा एक 1,2,3,4 तो सब एक अंक है और 10 से देखो 10,11,12, से लेका का से पचास तक सब दो अंक की संख्या है तो एक से नौ तक एक अंक, अब हम लोग पचास में से नौ तक ले चुके हैं, तो जो ले लिए न, घटा दो, तो पचास से नौ घटा कितना होगा? 41, आज सब दो-दो अंक की संख्या है, तो दो से गुना कर दो, 41 दो न, 82, 42, आज सबसे बरी और सबसे चोटी चार अंकों की संख्या, जो तीन से शुरू होगा, होती है और पांच पर समापत होती है, चार अंकी, तो 3 से शुरू, 9, 9, 5, 3 से शुरू, कंडिशन दो है, ये 3 से शुरू और 5 पर खतब, ये बरी से बरी संख्या हो गया, और चोटी से चोटी संख्या, 3, 0, 0, 5, तो दोनों का क्या पूछ रहा है, अंतर क्या है, गटा दो, 0, 9, 9, एंसर 990, बहुत ही जी है, जिससे आपका दिया स्टार्ट, अगर बरी से बरी संख्या लेना है, तो 9, 9 डालो, चोटी से चोटी लंकी लिकालना है, तो 0, 0 डालो, ठीक है, आगला देखिए, एक परिक्षा में A और B के अंकों का योग A प्लस B कितना है, 120 है, B और C, B प्लस C, 130 है, जो दिया है पहले लिख लिए, C और A, 140 है, घ्यान से देखो, A अगर हम तिनों को जोड़ दे, तो A कितनी बार, 2 बार, B कितनी बार, 2 बार, C भी कितनी बार, 2 बार, यानि अगर हम जोड़े, तो 2 बार, A, B, C, और ये बराबर कितना होगा, 0, 4, 3, 7, 2, 9, 3, 1, 1, 2, 1, 3, तो एक बार, A, B, C, क्या हो जाएगा, एक बार, A, B, C, तो 390, बटा दो, 2 से 19, दुना 38, और 2 पचे 10, 2 पचे 10, दुना 8, 11, यानि एक सो पंचान बेर, कोशन ये नहीं पूछ रहा है, हम लग लेकिन तोटल निकाल चुके है, कोशन कर रहा, C बताओ, तो बता, A, B, C में से, अगर हम A, B घटा दें, तो C नहीं बचेगा, तो A, B कितना है, 120, तो C बराबर, 195 में से, 120 घटा दो, कितना है, 75, यानि आप्शन बी, समझ में आ रहा है, तो ऐसे ही, कुछ कोशन्स मैं आपको दे रहा हूँ, सॉल्व करने के लिए, जो आप ध्यान दें, अगला कोशन, जो आप सॉल्व करेंगे, वो देखिए, वह सबसे छोटा अंग भरें, जिससे ये 9 से, किसे 9 से कट जाए, 9 से कटने के लिए क्या करते हैं, अंकों का यूग 9 से कटना चाहिए, हिंट काफी है, बनाएंगे आप, या अगला है, N को 6 से भाग देते हैं, तो सेसफल 4 होता है, मैंने इस टाइब को कोशन बता दिया था, और जब 2 N को 6 से भाग देते हैं, तो remainder क्या होगा? बताये थे कि अगर संख्या दो गुणा तो रिमेंडर को भी दो गुणा कर लेना अत्तब भाग दे देना अगला कुश्यन यदि कोई संख्या 31 से उतनी बरी है जितनी वो 75 से कम है तो वो संख्या क्या है बस एक्योशन में लिगना 75 माइनस X बराबर X माइनस 31 मैं बता नहीं रहा हूँ आपको सोचना है ठीक है अगला उन सभी अभाज संख्या का योग जो 17 से अधिक नहीं है मतलब 17 से छुटा अभाज संख्या कौन-कौन है उसका योग बताना है और 8 का पावर इन माइनस 4 का पावर इन जहां इन क्या है नेचुरल नंबर है और यह जो है ऐसे आ गया यह 8 का पावर इन है माइनस 4 का पावर इन है तो यह हमेशा किस से विभाज होगा इन सारे कुश्चन को आप लोग बनाएंगे अगले क्लास में जहां डाउट सो पूछेंगे तो सुभरात्री थैंक यू झाल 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 झाल